नमस्कार दोस्तों, मैं आज एक ऐसे टॉपिक पर बात करने के लिए आया हूँ। आज छठ का पर्व है और हमारे बिहार में इस पर्व को बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है और ये पर्व बहुत ही पौराणिक पर्व है और बहुत ही पवित्र पर्व है और इस पर्व का बहुत ज़्यादा हमारे कल्चर में, खासकर बिहार और यूपी के कल्चर में ये रचा बसा हुआ है। ये ऐसा पर्व है जिस पर्व के लिए बिहार प्रसिद्ध है, पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हो चुका है। आज के समय में अमेरिका में हो रहा है, दुबई में हो रहा है, मतलब जहाँ जहाँ बिहारी हैं, इंडिया के हर कोना में हो रहा है। ये ऐसा पर्व है और पर्व सदियों से चले आ रहा है। इस पर्व की एक ऐसी मान्यता है, हम इस पर्व के बारे में थोड़ा सा एक ब्रीफ करूंगा। ये पर्व की ऐसी मान्यता है कि हमारे पूर्वजों ने एक ऐसी परंपरा बनाई कि छठ व्रत से बाल बच्चे, परिवार, प्रकृति सभी इस पर्व में समाहित हो जाते हैं। ऐसा पवित्र पर्व है जिसमें सभी चीज समाहित हो जाता है, जिसमें सभी चीज़ों का पूजा हो जाती है एक साथ। ये पर्व एक टाइप से बहुत ही बेहतरीन और एक अच्छा पर्व है। इस पर्व में देखा जाता है कि बिहारी दुनिया में कहीं रहता है, किसी भी स्टेट में कमाने के लिए जाता है, लेकिन इस पर्व के दिन वो अवश्य आता है, अपने गांव में आता है, अपने शहर में आता है, अपने लोगों से मिलता है और इस पर्व को बहुत ही सादगी के साथ लोग मनाते हैं। मैं इन सभी बातों के साथ साथ एक बात को आप लोग को आकृष्ट कराना चाहूँगा। जो हम लोग का देश है, सदियों से ही धर्म प्रधान देश है। धर्म की प्राथमिकता बहुत ज़्यादा दिया गया है, धर्म की मान्यता बहुत ज़्यादा दिया गया है।
हमारे ऋषि महर्षियों ने इस पर्व को एक साथ एक जोड़कर इस टाइप से बनाया है कि इसमें लोग अपने बाल बच्चा के सुखमय जीवन की कामना करते हैं, साथ साथ उगते हुए सूरज और डूबते हुए सूरज को नमस्कार करते हैं, साथ साथ जो हमारे तालाब है, नदी है, उसकी पूजा करते हैं। ये हमारी धार्मिक परंपरा है जिसको हम लोग बहुत ही प्यार से, बहुत ही स्नेह से, बहुत ही पवित्रता से सभी लोग मनाते हैं और ये पर्व मनाना भी चाहिए। मैं थोड़ा सा इस पर्व के बारे में एक दूसरा व्यू आप लोग के पास रखना चाहते हैं। हमारे पूर्वजों ने जिस हिसाब से इस पर्व को समझकर बनाया और हम लोगों को इस पर्व आज मनाते आ रहे हैं सदियों से, लेकिन इस पर्व को आप गौर से समझिएगा, गौर से जानिएगा तो आप लोग उसमें से एक बात निकल के आएगी, एक रहस्य निकल के आएगा। और वो बात, वो रहस्य क्या होगा, मैं आज उसी पॉइंट पे बात करूंगा, उसी के बारे में आप लोग से चर्चा करूंगा, आप लोग को बताऊंगा, आप लोग से समझूंगा। ये जितना चीज़ मैंने बताया कि लोगों को जो ये पर्व मनाते हैं, इस पर्व में लोग अपने परिवार, अपने बाल बच्चे, अपने प्रकृति, अपनी नदी, अपने पोखर, उगते हुए सूरज, डूबते हुए सूरज को प्रणाम करते हैं, अर्घ देते हैं, उपासना करते हैं। ऐसा बनाने के पीछे हमारे पूर्वजों का कारण था कि हम लोग एक धर्म से जुड़े रहें, लेकिन इसका जो मूल भाव है हम लोग उसको आज भूल गए हैं, उसको आज वहाँ से हम लोग आज दूर हो गए हैं। केवल हम लोग उस ध्येय से मना रहे हैं कि मेरा परिवार सुखी रहे, मेरा परिवार संपन्न रहे, मेरा बाल बच्चे खुश रहें, मेरा बाल बच्चे का जीवन खुश में रहे। आज जो हम पर्व मना रहे हैं, छठ का पर्व, बस इस ध्येय से मना रहे हैं, लेकिन जिस मकसद से इस पर्व को बनाया बनाया गया है, उसकी मेन मकसद को, उसकी मूल बातों को हम लोग भूल गए हैं। आप उस बात को एक बार गौर कीजिए, एक बार समझिए और समझिए ये पर्व में है क्या।
इस पर्व में हर प्रकृति की पूजा किया जा रहा है। जिस प्रकृति से हम लोग जीते हैं, जैसे हम लोग सूरज की रोशनी है, सूरज की रोशनी से हम लोग की ज़िंदगी में एक रोशन है, हर काम हमारे लिए है, हम लोग को ऊर्जा प्रदान करती है, हमारे जीवन को एक आधार देती है। हम लोग उसका उपासना करते हैं। जो हमारी जल है न, हम लोग इसका जो जब भी पूजा किया जाता है पानी में किया जाता है। आप इसको समझिए कि हम जब अर्घ देते हैं सूरज भगवान को उगते हुए को और डूबते हुए को देते हैं। जो हम उपासना करते हैं कहीं भी करेंगे इंडिया में चाहे विदेश में भी, हम जल में करेंगे। खासकर तालाब में इसका मेन होता है। कहीं भी आप कर सकते हैं, लेकिन तालाब इसका बहुत मायने रखता है, पोखरा बहुत मायने रखता है जहाँ पानी हो। पानी आप लोग अच्छे से मालूम है, आज के भी दौर में जल ही जीवन है। आज के भी समय में जल का बहुत ज़्यादा महत्व है। आप जल के बारे, जल नहीं है तो जीवन की कल्पना करना भी मुश्किल है। लेकिन आज आप इस डेग जो मैं फोटो दिखला रहा हूँ, इस फोटो को आप लोग गौर से थोड़ा देखिए। इस फोटो को आप लोग गौर से देखिए। ये तालाब है, ये तालाब है, इसको गौर से देखिए। इसको मैं जूम कर देता हूँ। इस तालाब को आप गौर से देखिए, केवल जलकुंभी दिखाई दे रही है, केवल जलकुंभी दिखाई दे रहा है। इस तालाब को आप गौर से देखिए। यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, ये जो तालाब है पूरी जलकुंभी से भरा हुआ है। ये तालाब है पूरी जलकुंभी से भरा हुआ है। ये तालाब है पूरी जल जलकुंभी से भरा हुआ है। और ऐसा एक जगह नहीं है, मैं केवल एक जगह की बातें नहीं कर रहा हूं, मैं पूरे बिहार की बातें कर रहा हूं, पूरे बिहार की बातें कर रहा हूं। जहां भी तालाबें हैं, जहां भी पोखरा है, हर जगह की यही हाल है। हम लोग इस पर्व को मनाते हैं, लेकिन इस पर्व के पीछे क्या रहस्य छिपा है? ये हमारी जिंदगी है। तालाब पोखरा हमारी जिंदगी है, सूरज हमारी जिंदगी है, बाल बच्चे तो भी जिंदगी है, लेकिन बाल बच्चे के साथ साथ ये तालाब पोखरे जिंदगी हैं, ये नदी नाले जिंदगी है, ये सूरज हमारे लिए जिंदगी है। लेकिन हम लोग केवल उपासना करते हैं बाल बच्चे के लिए।
हम लोग इस बात को भूल जाते हैं कि बाल बच्चे तभी जीवित रह सकते हैं जब ये नदी रहेंगे, ये नाले रहेंगे, ये तालाब रहेंगे, ये पोखरे रहेंगे, क्योंकि पानी का सोर्स है, पानी का आधार है। यदि ये नहीं रहेंगे तो हम, हम भी नहीं रहेंगे, क्योंकि जल नहीं रहेगा तो जीवन की कल्पना करना मुश्किल है। और आप लोग अच्छे से मालूम है कि तालाब पोखर जिस गांव में नहीं है उस गांव में पानी की गर्मी के मौसम में हमेशा किल्लत रहती है। वहाँ पानी का लेयर भी सही नहीं रहता है।